हेलो दोस्तों, welcome to channel on M K work. आपका मेरे इस चैनल पे स्वागत है। विषय हिंदी पाठ अक्षरों का महत्व भाग एक कार्यपत्रक फिफ्टीन कक्षा सिक्स्थ। प्यारे बच्चों, आज से हम जो पाठ पढ़ने जा रहे हैं वह आपकी पुस्तक पाठ्य पुस्तक वसंत में पाठ पाँच है। यह पाठ एक निबंध है। पाठ का नाम है अक्षरों का महत्व। अक्षरों का महत्व नामक निबंध के लेखक गुणाकर मुले ने अक्षरों के इतिहास के बारे में बताया है कि पुस्तकें अक्षरों से ही बन बनती है। आइए अब हम पाठ को पढ़कर अक्षरों के महत्व के विषय में जानें। अक्षरों की कहानी। यह पुस्तक अक्षरों से बनी है। सारी पुस्तकें अक्षरों से बनी है। तरह तरह की पुस्तकें, तरह तरह के अक्षर। दुनिया में अब तक करोड़ों पुस्तकें छप चुकी है। हजारों पुस्तकें रोज छपती है। तरह तरह के अक्षरों में हजारों की तादाद में रोज ही समाचार पत्र छपते रहते हैं। इन सब के मूल्य में है अक्षर। हम कल्पना भी नहीं कर सकते कि यदि आदमी अक्षरों को ना जानता तो आज इस दुनिया का क्या हाल होता। कोई कह सकता है कि हम अक्षरों को अनादिकाल से जानते हैं। अक्षरों का ज्ञान हमें किसी ईश्वर से मिला है। पुराने ज़माने के लोग सचमुच ही सोचते थे कि अक्षरों की खोज ईश्वर ने की है, पर आज हम जानते हैं कि अक्षरों की खोज किसी ईश्वर ने नहीं बल्कि स्वयं आदमी ने की है। अब तो हम यह भी जानते हैं कि किन अक्षरों की खोज किस देश में किस समय हुई है। आइए अब हम इससे रिलेटेड कुछ प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है, अक्षरों की खोज किसने की है? उत्तर है, अक्षरों की खोज मानव ने की है। प्रश्न नंबर दो है, अक्षर ध्वनियों, स्वरों और व्यंजनों के प्रतीक होते हैं। उदाहरण के लिए हिंदी, उर्दू और बंगाली बांग्ला आदि शब्दों में प्रत्येक अक्षर के लिए उसकी ध्वनि निर्धारित है। कुछ चित्रों से भी संकेत व्यक्त होता है। नीचे कुछ चित्र दिए गए हैं, उनसे क्या संकेत व्यक्त होता है बताओ। तो यहाँ पे आपको दो चित्र दिख रहे हैं। तो यहाँ पे चार चित्र है। तो पहला चित्र जो है आगे स्कूल है, दूसरा है बाएं से दाईं ओर घूमने का संकेत, तीसरा है दाईं ओर मुड़ने का संकेत, चौथा है बाईं ओर मुड़ने का संकेत।
प्रश्न नंबर तीन है, आपके घर में या आस पड़ोस कौन कौन से काम लिखकर किए जाते हैं, लिखिए। उत्तर है, स्कूल का गृह कार्य, राशन का बिल, दूध का बिल, बैंक से राशि निकालते समय फार्म को भरना, घर के हिसाब किताब का कार्य, बाजार से सामान लाने की सूची, चिट्ठी लिखना, ये सारे काम हैं। प्रश्न नंबर चार है, जैसे पाठ में अक्षर के बारे में बताया गया है, आप अपने विद्यालय के बारे में बताते हुए दस वाक्य लिखिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ लाइंस मैंने लिखी है, तो आप यहाँ से भी इसे राइट कर सकते हैं या अपने कुछ वर्ड्स भी लिख सकते हैं। और यहाँ पे मैंने कुछ शब्द भी, शब्दार्थ लिखे हैं, तो ये भी आप अपनी कॉपी में राइट कर सकते हैं। तो आज की हमारी ये वर्कशीट कंप्लीट हो चुकी है। अगर आपका ये चैनल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें और इस चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.